आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Identify the mismatch, हमें बताना है यहाँ पे कौन सा ऑप्शन जो है मिसमैच हुआ है। फर्स्ट ऑप्शन में बोला गया है bilirubin and biliverdin matched with bile salts. Second option में digestion of fat with lipases. Third option में hydrolysis of starch with amylase and option four में सलाइवरी ग्लैंड विद पैरोटिड। तो बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन होते हैं, ये क्या होते हैं? ये दोनों प्रेजेंट होते हैं बाइल जूस में। ये बाइल जूस जो होता है रिलीज किया जाता है बाय लिवर। बाइल जूस के जो दो पिगमेंट्स होते हैं, क्या होते हैं ये पिगमेंट्स, इनका फॉर्मेशन कब होता है? इनका फॉर्मेशन होता है जब आरबीसी प्रोड्यूस हो रहे होते हैं, तो आरबीसी प्रोड्यूस होने के ये बाई प्रोडक्ट होते हैं। बाई प्रोडक्ट होते हैं दोनों के दोनों लिवर के पास भेज दिए जाते हैं, ऐसे बनते हैं ये। इनका जो फंक्शन होता है मेन वो होता है फैट के डाइजेशन में हेल्प करना। जबकि बात करें बाइल सॉल्ट्स की, जो बाइल सॉल्ट्स होते हैं ये भी लिवर के थ्रू रिलीज किए जाते हैं, पर इनके पिगमेंट्स बिलीरुबिन एंड बिलीवर्डिन नहीं होते। ये लिवर के थ्रू रिलीज किए जाते हैं। बाइल सॉल्ट्स का जो काम होता है ये भी डाइजेशन में ही हेल्प करते हैं। बाइल सॉल्ट्स भी, इनका काम होता है टॉक्सिन्स को रिमूव करना, टॉक्सिन्स का रिमूवल करना, ये इनका मेन काम होता है। तो यहाँ पे ये वाला जो ऑप्शन है ये हो गया mismatched bilirubin biliverdin with bile salts. Next option में बोला गया है digestion of fat with lipases. तो लाइपेसिस जो है ये एक एंजाइम है। इस एंजाइम का फंक्शन होता है जो फैट है, फैट का ब्रोक डाउन करके, ब्रेक डाउन करके, सॉरी इनका ब्रेक डाउन करके बनाना फैटी एसिड प्लस ग्लिसरॉल। तो ये बिल्कुल सही मैच किया हुआ है, डाइजेशन ऑफ फैट में हेल्प करता है लाइपेसिस। देन नेक्स्ट मैच किया हुआ है hydrolysis of starch with amylase. तो अमाइलेस भी क्या है, ये भी एक एंजाइम है, प्रेजेंट होता है सबसे ज़्यादा हमारे सलाइवा के अंदर। और इसका भी फंक्शन क्या होता है कि जो भी स्टार्च है, स्टार्च का ब्रेक डाउन करे और उसको और स्मॉल मॉलिक्यूल्स में तोड़ दे। तो ये भी बिल्कुल सही मैच किया हुआ है। नेक्स्ट मैच किया सलाइवरी ग्लैंड विद पैरोटिड। तो सलाइवरी ग्लैंड्स का दूसरा नाम होता है पैरोटिड ग्लैंड, इसको मेडिकल लैंग्वेज में बोला जाता है पैरोटिड ग्लैंड। ये जो सलाइवरी ग्लैंड होते हैं क्या रिलीज करते हैं, जैसा कि इनका नाम ही सलाइवरी ग्लैंड है, सलाइवा रिलीज करते हैं। हमारी चीक्स के पास प्रेजेंट होते हैं, चीक्स वाले एरिया पे प्रेजेंट होते हैं, टंग के नीचे भी प्रेजेंट होते हैं, टंग के बीनीथ प्रेजेंट होते हैं ये। और इनका मेन फंक्शन क्या होता है, अभी जिस एंजाइम की हमने बात करी थी अमाइलेस एंजाइम, इसको रिलीज करना। तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन था, ऑप्शन नंबर वन जो मिसमैच था, and that is our correct answer.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।